नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Uttar Pradesh में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने realme gt 2 और realme gt 2 Pro के फ़ोन में जो navigation button होती है इसको आप लोग चेंज कैसे करेंगे, स्विप गेचर लगाना चाहते हैं स्विप गेचर कैसे लगाएंगे। सबसे पहले आप अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करिए। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर इसको डाउन करना है, थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पे एक ऑप्शन आप लोगों को दिखाई देगा कन्वेंस टूल का ऑप्शन। आप लोगों को कन्वेंस टूल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कन्वेंस टूल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप लोग देखेंगे navigation button का ऑप्शन आपको मिलेगा। आप लोगों को जहाँ कहीं भी navigation button का ऑप्शन दिखाई दे उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे ऊपर है swipe gesture from both side, इसे हम स्विप गेचर भी कहते हैं और साइड back button भी कह सकते हैं। इस पर जब आप लोग क्लिक कर देते हैं तो साइड से स्लाइड करके आप लोग बैक आ सकते हैं। और इसके बाद है वर्चुअल बटन। वर्चुअल बटन पे आप लोग क्लिक कर देते हैं। इसके बाद दो टाइप की आपको वर्चुअल बटन मिलती हैं। एक तो है आप लेफ्ट साइड जो क्लिक करके बैक आ सकते हैं और दूसरी बटन है आप राइट साइड क्लिक करके बैक आ सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी स्टाइल आप लोगों को पसंद है इसको चूज कर लीजिए। आगे मैं बता रहा हूँ इन वर्चुअल बटन को हाइड कैसे करना है। अब इसके नीचे देखेंगे ऑटो हाइड वर्चुअल बटन का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। इस ऑप्शन को ऑन करिए। ऑन करने के बाद आप लोगों को लेफ्ट साइड में नीचे की तरफ कॉर्नर में देखेंगे आपको बिंदी दिखाई देगी। इसको ऑन करते ही आप लोगों को इस बिंदी पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये तीनों जो वर्चुअल बटन है देख सकते हैं ऑटोमेटिक हाइड हो जाती हैं। हाइड होने के बाद आपका फ़ोन भी फुल स्क्रीन में हो जाता है और इस तरीके से आप अपने navigation button को हाइड कर सकते हैं। और नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे शो होंगी और जैसे ही आप इनका यूज़ कर लेंगे ऑटोमेटिक ये हाइड हो जाएंगी। वीडियो पसंद आए दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आप लोग जरूर करिए।